तो बच्चों अब हम नेक्स्ट थ्योरम करने वाले हैं आपका, ठीक है। सेकंड थ्योरम जो है 12.2 थ्योरम, और इसमें ये क्या कह रहा है भाई, in a parallelogram opposite sides are equal. अब पैरेललोग्राम का अपोजिट साइड्स मुझे इक्वल प्रूव करना है। देखिए पैरेललोग्राम है तो ऑब्वियस ही बात है इसके अपोजिट साइड्स पैरेलल होते हैं एक दूसरे के, तो मैं यहाँ पे निशान बना लेता हूँ, ठीक है। अब ये क्या कह रहा है, in a parallelogram opposite sides are equal. अब मुझे प्रूफ क्या करना है भाई, जो ए बी है ना वो सी डी के इक्वल है, है ना, और जो बी सी है वो ए डी के इक्वल है, सिंपल एज दैट, राइट। तो सबसे पहले मैं क्या करूंगा, इसको प्रूव करने के लिए मैं कंस्ट्रक्शन करता हूं पहले, है ना। कंस्ट्रक्ट करता हूं मैं क्या, एक लाइन है और ज्वाइन कर देता हूं, कंस्ट्रक्ट लाइन, और we can say join line AC. मैं यहां से एसी से मैंने एक लाइन खींचता हूं ऐसे कर कर, जैसे प्रीवियस क्वेश्चन क्या था बिल्कुल एग्जैक्टली वैसा ही क्वेश्चन है। अब मैं क्या करता हूं, ये वाला जो पार्ट है, ये वाला जो पार्ट है ए सी डी वाला पार्ट, और ये second part A B C है ना, ये ए बी सी वाला पार्ट, इन दोनों को मैं क्या कर देता हूँ, कॉन्ग्रुएंट प्रूव कर देता हूँ। बड़ा इजी है, इन दोनों को मैं क्या कर रहा हूँ, कॉन्ग्रुएंट प्रूव कर देता हूँ। तो देखिए तब मैं ये कह सकता हूँ कि भाई फिर मैं क्या करूंगा आगे, फिर मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले मैं इन दोनों को कॉन्ग्रुएंट प्रूव करने की कोशिश करता हूँ, जो कि हमने इससे प्रीवियस, अ, थ्योरम में भी किया था, बड़ा इजी है ना। तो देखिए मैं क्या कहता हूँ, मुझे तीन साइड्स इक्वल करनी होगी। तो फर्स्ट क्या होगा भाई, ए सी, देखो ए सी क्या है, ऑब्वियसली बात है हमारा क्या है, कॉमन साइड आ गया, बड़ा इजी, फर्स्ट पॉइंट तो आ गया। सेकंड पॉइंट क्या है भाई, देखो ये वाला जो एंगल है A C and A angle D C A is equal to angle C A B, है ना। तो ये वाला एंगल मेरा इक्वल हो जाएगा। देखिए मैंने लाल रंग से इसको रंग दिया है, है ना। चलो तो angle, angle D C A is equal to C A B, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिखता हूं angle D C A is equal to angle C A B, right. और इसका रीजन हम लिखते हैं ऑल्टरनेट एंगल्स आर इक्वल, है ना, नेट एंगल्स आर इक्वल, राइट। बड़ा इजी हो गया। अब मैं थर्ड पॉइंट यहाँ पे प्रूव करता हूँ। देखो थर्ड पॉइंट बड़ा इजीली हम सॉल्व कर सकते हैं। आपको पता है ये वाली साइड इसके पैरेलल, देखो B C is parallel to A D, तो भाई ये ऑब्वियस सी बात है जो ये वाला एंगल होगा, देखो मैं ब्लू से कर देता हूँ इसको, है ना, ब्लू कह रहा हूं मैं, सॉरी, ये वाला एंगल जो होगा इस वाले एंगल के इक्वल होगा ना, लाइट ब्लू है ना, तो ये वाला एंगल इस वाले एंगल के, तो मैं बोल सकता हूं भाई angle A C B, A C B है ना, A C B is equals to angle C A D, C A D. और इसका भी रीजन क्या है बच्चों, ऑल्टरनेट एंगल्स आर इक्वल। अब देखिए मैंने तीनों साइड्स इसको प्रूव कर चुका है, तो मैं इस इजीली बोल सकता हूं कि भाई जो हमारा ट्रायंगल है, अब जो हमारा ट्रायंगल है, अब कौन कौन सा ट्रायंगल मैंने लिया था यहाँ पे लिखा नहीं है, तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ। In triangle A D C, A D C and A B A, A B C, A B C है ना, ये मैंने मिस आउट कर दिया, कोई प्रॉब्लम नहीं। ये दो ट्राइंगल लिए थे मैंने, A D C and A B C है ना। तो मैं यहाँ बोल सकता हूँ कि भाई triangle A D C is congruent to triangle A B C, और किस कॉन्ग्रुएंसी से ये इक्वल है, है ना, किस कॉन्ग्रुएंसी से ये कॉन्ग्रुएंट है, तो ये कौन से उससे है, तो देखो एंगल साइड और एंगल, तो ये हो जाएगा एंगल साइड एंगल कॉन्ग्रुएंसी से इक्वल हो गया। अब देखिए बड़ा इजी है, मुझे प्रूव करना क्या था, मुझे प्रूव करना था भाई A B equals to D C. तो देखिए बड़े प्यार से मैं ये बोल सकता हूँ, यहाँ पे मैं बोल सकता हूँ कि भाई ए बी जो है is equals to C D by C P C T, बड़े इजीली मैं ये बोल सकता हूँ। और आपको अगर ये सी पी सी टी का, आ, फंडा भी अभी क्लियर नहीं है तो आई बटन पे आप जाके देख सकते हैं, वहां पे आप बहुत ही इजीली आप इसको, अ, पता चल जाएगा आपको। तो मैं ये बोल सकता हूँ भाई A B is equals to, uh, C D या D C by C P C T and B C is equals to A D. इसका भी रीजन क्या होगा बच्चों हमारा सी पी सी टी। तो बड़ा इजीली हमने कर दिया। तो देखो हमारा सेकंड वाला थ्योरम भी प्रूव हो चुका है बड़े ही मजे में, है ना। तो इसको भी हम अब हम करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट थ्योरम जो हमारा है।